हे गाइज नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल examaddaforstudy पर। उनहत्तर हज़ार sikshak bharti, बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए और साथ में आरक्षण का मुद्दा, दोनों मुद्दे इस समय उत्तर प्रदेश में चरम पर हैं। अब सरकार के लिए बीच का रास्ता क्या निकालने जा रही है सरकार, और सरकार के लिए बीच का रास्ता क्या बचता है, इसके बारे में बहुत ही बिग अपडेट है हमारे पास। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल examaddaforstudy सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को sikshak bharti जुड़ी लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड कराई जाती है। तो मित्रों, जैसा आप सभी जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार sikshak bharti में बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए और दूसरी तरफ आरक्षण मुद्दे को जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपने जांच रिपोर्ट में कहा कि आरक्षण के साथ में भेदभाव हुआ है, आरक्षण के साथ में छेड़छाड़ हुआ है। दोनों जो मुद्दे हैं लगभग देखा जाए तो 160 दिन होने वाले हैं, 160 दिन से अधिक हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इस पे सरकार गंभीर होती नज़र नहीं आ रही है। अब आपके सामने मित्रों कल का डेट बहुत ही इम्पोर्टेंट होने जा रहा है, 3 दिसंबर 2021। कल एससीईआरटी पर विशाल धरना प्रदर्शन आयोजित किया गया है बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए। जितनी संख्या बल आपकी होगी उतना ज़्यादा प्रबल आपके बाईस हज़ार सीटों का जुड़ना होगा। अगर आप लोग एक एक करके एससीईआरटी पर जुटते गए, आपकी संख्या दस हज़ार प्लस हो जाती है, तो कल ही मित्रों आप लोगों का जो काफ़ी दिनों से संघर्ष जो चल रहा है कल उसका पूर्ण विराम हो जाएगा। और जो आपका जायज़ मांग है एक लाख सैंतीस हज़ार पदों को दो क्रमागत भर्तियों में भरा जाना था, उसको आप लोगों का जो जायज़ मांग है वो कल पूर्ण हो जाएगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट था कि दो क्रमागत भर्तियों में एक लाख सैंतीस हज़ार पदों को भरा जाए। कल अगर आप लोगों की संख्या दस हज़ार एससीईआरटी पर पानी टंकी के पास हो जाती है तो मित्रों आप लोगों का जो मनोकामना है बाईस हज़ार सीटों का जुड़ना या कहें मित्रों छब्बीस हज़ार सीटों का जुड़ना, मनोकामना आपकी कल पूरी हो जाएगी। अब सब जो दारोमदार है वो आपके ऊपर टिकता है कि आप घर में रहना चाहते हैं या एक सीट लेकर आप प्राइमरी स्कूल में सहायक अध्यापक के रूप में विराजमान होना चाहते हैं। जो हमारे अंतिम पड़ाव पर हैं भाई बहन हैं, जो चालीस साल के आसपास पहुंचने वाले हैं, उनके लिए लास्ट है। सबसे ज़्यादा जोर तो मित्रों वही लगा रहे हैं। कम से कम आप लोग उनको देखकर अपने अंदर जो ललक है, जो मर चुकी है आपकी ललक, उसको जागृत कीजिए और चुपचाप बैग पैक कीजिए और कल 10 बजे तक आप लोग एस पर प्रस्थान कर जाइए। और जो आरक्षण का मुद्दा है मित्रों, सरकार इस पे कोई भी रिपोर्ट लगाने वाली नहीं है, क्योंकि सरकार इस पे गलती अपनी नहीं मानेगी, क्योंकि सरकार को 2022 चुनाव में जाना है। <clears throat> जैसा आप सभी जानते हैं, जो वर्तमान की सरकार है, गलती तो करती है और गलती इसको मालूम रहता कि हाँ मैंने गलती की है, लेकिन ये अपनी गलती नहीं मानती है। इस वर्तमान सरकार की यही खासियत है। आरक्षण में भी इस सरकार ने गलती की है, भरपूर तरीके से गलती की है, लेकिन सरकार गलती मानने वाली नहीं है। अब सरकार के पास बीच का रास्ता सिर्फ एक ही बचता है, छब्बीस हज़ार सीटें जोड़े, आरक्षण का मुद्दा भी शांत हो जाएगा, साथ में बाईस हज़ार सीटों का जो मुद्दा है वो भी शांत हो जाएगा। जो आरक्षण वाले भाई बहन हैं, जो बाईस हज़ार वाले भाई बहन हैं, दोनों की जायज़ मांग है, दोनों अपनी जगह एकदम सही है। दोनों की मांगों को सरकार को देखना चाहिए, सरकार को सुनना चाहिए, जल्द से जल्द इनकी मांगों को पूरा करना चाहिए, क्योंकि दिसंबर माह के लास्ट तक आते आते मित्रों आचार संहिता लग जाएगी, उसके बाद कोई भी काम नहीं होने वाला है। जो हमारे भाई बहन लगातार जमे हुए हैं, इनको भी अंततः अपने घर की तरफ प्रस्थान करना होगा, क्योंकि चुनाव के दरमियान मित्रों कोई भी आप धरना प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं, कोई भी, क्योंकि पूरा सिस्टम चुनाव आयोग के अंडर आ जाता है, अंतर्गत आ जाता है। तो आप लोग खुद समझदार हैं कि आप लोगों के पास मित्रों कल का जो निर्णायक टाइम है आप लोगों के तीन दिसंबर वो अहम होने जा रहा है। अगर आप लोगों की संख्या बल दस हज़ार हो जाती है तो आप लोगों का जियो मित्रों कल ही जारी हो जाएगा बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने के लिए, साथ में जो आरक्षण का मुद्दा है उसका भी समाधान हो जाएगा। अब आपको तय करना है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग शेयर कीजिए। जितने भी आप लोगों के एजुकेशन ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, सब जगह फेसबुक ग्रुप है, सब जगह इस वीडियो को आप लोग वायरल कीजिए। अंत तक जुड़े रहने के लिए हमारे सभी सम्मानित साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। कल जैसे ही विशाल धरना प्रदर्शन एस पर होगा, सबसे पहले अपडेट आपके अपने चैनल examaddaforstudy के माध्यम से आप लोगों को मित्रों मित्रों मिलना स्टार्ट हो जाएंगी।